अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel Mom's Dishes and Vlogs। आज की रेसिपी है हमारा ब्रेकफास्ट की टमाटर की chutney. माशाल्लाह बहुत मज़ेदार रहती है फ्रेंड्स। ये chutney आके इडली में, डोसा में और वड़ा में खा सकते हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छी रहती है, आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिए। जी ज़्यादा से ज़्यादा मैं टमाटर की chutney बनाती रहती हूँ और इसे स्टोर भी कर सकते हैं वन वीक के लिए। जी सुबह के भाग दौड़ में ना आराम से ये chutney बनाकर आप स्टोर कर सकते हैं, वन वीक के लिए फ्रिज में रख सकते हैं। अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो दूसरे मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करिए। सो लेट्स स्टार्ट। यहाँ मैं एक पैन में एक दो टेबल स्पून ऑयल ऐड करी हूँ मैं और टमाटर को अच्छा सा वॉश करके दो पीसेस के तरह कट करके इसी तरह हम ऐड कर देना है, वन बाय वन ऐड कर देना है। और पूरे टमाटर ऐड करने के बाद इसमें एक दस हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ जी। और यहाँ एक चार टेबल स्पून छोटे छोटे अदरक के पीसेस ऐड कर रही हूँ जी। चार टेबल स्पून ऐड कर देना है। और एक टीस्पून ज़ीरा और एक टीस्पून धनिया ऐड करना है और थोड़ी सी इमली ऐड कर देना है, बस इतनी सी इमली ऐड करना है। ऐड करके हम एक साइड फ्राई होने के बाद ये टमाटर हम दूसरा साइड इसी तरह हम टर्न कर लेना है। टर्न करके अब इसके ऊपर ना हम ढक्कन क्लोज कर देना है जी। एक दो से तीन मिनट के लिए हम इसे इसी तरह पका लेना है, हाई फ्लेम में रख के दो से तीन मिनट के लिए पका लेना है। और तीन मिनट के बाद देखेंगे, देखिए हमारे टमाटर और ये हरी मिर्च ये सब कुछ ना जी नरम हो गए हैं जी। एक बार ना हम अच्छा सा मिक्स करके स्टोव फ्लेम को बंद कर देना है जी। इसी तरह पकना चाहिए और इसे ना एक प्लेट में हम शिफ्ट कर देना है। एक प्लेट में हम ये पूरा निकाल देना है, टमाटर हरी मिर्च सब कुछ निकाल के, और इसे ठंडा होने के बाद हम ग्राइंड कर लेना है जी। कंप्लीट ठंडा होने के बाद ही ग्राइंड करना है। और यहाँ एक जार में ना ये ठंडा हुआ सो ये टमाटर ये हरी मिर्च ये सब कुछ ऐड कर देती हूँ मैं। अब इसमें एक प्याज को ना अच्छा सा चॉप करके छोटे पीसेस के तरह ऐड कर रही हूँ जी। कच्ची प्याज ही ऐड करना है, तभी ना ये chutney को अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें एक टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कर सकते हैं नमक को। ऐसे क्लोज करके हम अच्छा सा नरम ग्राइंड कर लेना है। और देखिए बस इसी तरह ग्राइंड कर लेना है हम जी। इसी तरह ग्राइंड करके अब इसे ना एक बाउल में शिफ्ट कर देंगे। एक बाउल में शिफ्ट करके इसे अब तड़का लगा लेना है हम जी। एक पैन में एक टेबल स्पून ऑयल ऐड करी हूँ और एक, एक टीस्पून मस्टर्ड सीड्स जी, हम राई का दाना बोलते हैं, और एक दो लहसुन की कली थोड़ा क्रश करके ऐड करना है और थोड़े कड़ी पत्ते ऐड करना है और ये तड़का को इसमें ऐड कर देना है। हम बघार लेते बोलते हैं माशाल्लाह देखिए कितनी अच्छी है chutney, देखने में ही नहीं फ्रेंड्स, खाने में भी उतनी ही लाजवाब रहती है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिए ये chutney आके BREAKFAST के साथ, मतलब डोसा के साथ, इडली के साथ, वड़ा के साथ, सबके साथ खा सकते हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छा रहता है। अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो दूसरे मज़ेदार रेसिपीज के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करिए, इससे आपको नोटिफिकेशन पहला पहुंचता है। इंशाअल्लाह दूसरे मज़ेदार रेसिपीज के साथ या अच्छे व्लॉग के साथ जल्दी में ही मिलेंगे। जब तक दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।